हे बड़ सब गईज की अहल चाल उम्मीद आप सब बढ़िया होंगे तो गईज आज मैं अगेन आपकी खिदमत में पेस करता हूँ एक और आइटम डुपलिकेशन गिलिच फोर माइन क्राफ्ट पी एंड बैडरॉक बन पॉइंट ट्वेंटी तो इस गिलिच को करने के लिए आपको चाहिए एक पिकेक्स, आठ कोईवी सॉलिड बिलॉक और एक बैरल वाकी गईज आपको वो सबी आइटम से ले लेने हैं जिनको आपको डुपलिकेट करना है आप कितने भी आइटम से ले सकते हो ठीक है गईज सारा मैटेरियल लेने के आपको कहीं पर वी एक बैरल प्लेस करनी है इसके साइड में आठ सॉलिड बिलॉक प्लेस करने के तुरंत वाद आपको अपने वल्ड को सेवेंड कोईट कर देना है ये वाला काम आपको बहुती फास्ट तरीके से करना है तुरंत के तुरंत अपने वल्ड को सेवेंड जाओ तो आप अपने वर्ड की एक कॉपी भी वना लेना जिससे आपका वर्ड सेप रहे क्योंकि गिलिच में कुछ भी हो सकता है आपके आइटम से भी गायव हो सकते हैं इसलिए बल्ड की कॉपी वनाने के बाद आपको अगेन तुरंत का तुरंत अपने वर्ड में बापस चले आना है बल्ड में आने के बाद आपको तुरंत बैरल को खोलना है और उन सभी आइटम्स को बैरल के अंदर भर देना है जिनको आपको डुप्लिकेट करना है अभी तुरंत का तुरंत आपको पिकेक्स उठानी और इन सभी सॉलिड ब्लोक को तोड़ देना है लेकिन वाला काम भी गई जब को बहुत फास्ट तरीके से करना है क्युकि गिलिच को करने के लिए स्पीड मैटर करती है। और गेम के अंदर बापस आने के वाद आपको तुरंत का तुरंत अपने वर्ल्ड के अंदर बापस चले जाना है। उसी के अंदर जिसके अंदर आप गिलिच को कर रहे हो। और अभी हम अपने बल्ल के अंदर वापस आ चुके हैं अभी अब आपनी अरे गईज अपनी इन्वेंटरी में तो ही आइटम्स वापस आ चुके से थोड़े से बिलॉक भी वापस पेलेस होगे। अभी बेरल को उपन करके देखते हैं इसमें क्या मामला है प्रे भाईया इसमें तो सेम टू सेम माल पड़ा है मतलब की अपना आइटम डुपलिकेशन गिलिच सक्सेस्फुल हो गया आप भी इसी तरीके से इस इजी से और सिम्पल से आइटम डुपलिकेशन गिलिच को अपने गेम के अंदर कर सकते हो और फिरी का माल लूट सकते हो तो इसी बात पे चलो लाइक करो शस्क्राइब करो और सेर भी कर दो अगर नई करना तो जाओ गिलिच को करो एक वारी में नाओ तो दुवारा ट्राइ करो तीवारा ट्राइ करो